हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths by Jitendra Kumar में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे ब्रैकेट फंक्शन। तो ब्रैकेट फंक्शन क्या होता है, इसकी डेफिनेशन देखिए। ठीक है, ब्रैकेट फंक्शन देखिए क्या होता है। If x is any real number, यदि x क्या है, कोई भी एक रियल नंबर है, देन द लार्जेस्ट इंटीजर, ठीक है, तब लार्जेस्ट इंटीजर, ठीक है, मतलब बड़े से बड़ा पूर्णांक, विच डज नॉट, ठीक है, which does not exceed x, जो x से अधिक नहीं है, is called integral part of x and will be denoted by, bracket में इस तरीके से x लिखते हैं और इसको हम पढ़ते हैं ब्रैकेट फंक्शन पढ़ते हैं। देखिए एग्जाम्पल से समझिए ज़रा, सर डेफिनेशन से अभी ना समझ आया हो, एग्जाम्पल से भी समझ में आ जाएगा, डेफिनेशन भी समझ में आ जाएगी, अभी दोबारा समझा दूंगा मैं। कोई चलिए हमने एग्जाम्पल ले लिया। देखिए ब्रैकेट, कोई ब्रैकेट फंक्शन 1.5 है तो ये बराबर आएगा किसके, 1 के बराबर आएगा। देखिए x कोई क्या है, रियल नंबर है, तो x की वैल्यू हमने कितनी ले ली, 1.5, ठीक है। Then a largest integer which can not exceed 1, तब एक लार्जेस्ट इंटीजर जो x से अधिक ना हो, जितना है उससे अधिक नहीं होना चाहिए और इंटीजर होना चाहिए, तो वही क्या कहलाता है, ठीक है, is called integral part of x, यानी कि इसका इंटीग्रल पार्ट ऑफ x, ठीक है, तो इसका इंटीग्रल पार्ट कौन है, 1 है, तो बराबर किसके आएगा, ये 1 के आएगा। और ये डिनोट किससे किया जाता है, एंड डिनोटेड, ठीक है, and will be denoted by, bracket में इस तरीके से x लिखते हैं। चलिए और एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लिया कोई तुमसे वैल्यू पूछे 0.5, तो ये बराबर किसके आएगा, 0 के बराबर आएगा। और कोई ये पूछे कि 1.9, 1 पॉइंट कितना 9 किसके बराबर आएगा, ये 1 के बराबर आएगा, ठीक है। यानी कि जो भी वैल्यू दे रखी, जैसे 1.9 दे रखा, तो जो भी इससे अधिक नहीं होना चाहिए, इससे अधिक नहीं होना चाहिए, और क्या होना चाहिए, कोई पूर्णांक होना चाहिए, तो वो बराबर किसके आएगा, 1 के बराबर आएगा, ठीक है। मान लिया 3.9 है, तो बताइए किसके बराबर आ जाएगा, ये 3 के बराबर आ जाएगा, ठीक है। माइनस में भी ले सकते हैं, माइनस टू पॉइंट नाइन है, यदि माइनस में है तो वो बराबर किसके आएगा, माइनस थ्री के। माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन है तो किसके बराबर आएगा ये, माइनस वन के। भाई माइनस के देखिए इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इससे कम ही होता है। जैसे सपोज ऐसे मान लीजिए ये हमारे पास ज़ीरो है, वन है, टू है और ये थ्री है, सपोज वन टू थ्री, पीछे को ले लिया मैंने, माइनस वन माइनस टू, ठीक है, जिससे माइनस के ये ले लिया यहाँ पे, ठीक है, माइनस के जीरो पॉइंट सेवन ले लिया, तो माइनस के ज़ीरो पॉइंट सेवन लगभग यहाँ कहीं को आएगा। यहाँ पे कितना आएगा, कोई पॉइंट ज़ीरो पॉइंट सेवन आएगा। कैसा आएगा ये, माइनस का। तो एक इंटीजर लेना जो इससे अधिक ना हो, तो इससे अधिक नहीं होना चाहिए, तो इससे कम होना चाहिए, तो मतलब क्या आएगा वो माइनस वन आएगा। ठीक है, इसी तरीके से और माइनस के देख सकते हैं, माइनस के सिक्स पॉइंट सेवन किसके बराबर आएगा, ये माइनस सेवन के बराबर आएगा। अंडर रूट फाइव निकाल सकते हैं, under root five, under root five की वैल्यू कितनी आएगी, टू पॉइंट समथिंग आएगी, तो बराबर टू ही आ जाएगा। ठीक है, और पाई भी ले सकते हैं, पाई का मान भी निकाल सकते हैं। पाई का मान बताइए कितना आएगा, पाई का मान थ्री पॉइंट समथिंग कुछ होता है तो थ्री के बराबर आएगा, या बाईस बटे सात होता है, बाईस बटे सात, सात से भाग दे दीजिए, सात या इक्कीस, तो थ्री दशमलव कुछ ही आएगा, तो ये किसके बराबर आएगा, थ्री के बराबर आएगा। और देखिए इसका आप लोगों ने लिमिट में भी यूज़ किया होगा, आपने कभी ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा ये। ठीक है, तो ये कि एच जो हम लेते हैं वहाँ पे limit h tends to zero लेते हैं, लिमिट कितनी, एच टेंड्स टू जीरो, जैसे मान लिया एल एच एल निकालते हैं, आर एच एल निकालते हैं, तो एच की वैल्यू जो होती है वो एच की वैल्यू किसके बीच होती थी, वो जीरो और वन के बीच होती थी। ठीक है, और इसकी यदि वैल्यू निकालेंगे, यदि एच ये है तो हमने एच के मान भी निकाले, तो ये वन प्लस एच, वैसे एच तो किसके बराबर आएगा, इसके बीच है, तो ये जीरो के बराबर आएगा। और यदि वन प्लस एच देखें, वन प्लस एच, तो इसका मान जो आ जाएगा वन दशमलव कुछ आ जाएगा, तो वन दशमलव कुछ आएगा तो इसकी वैल्यू वन के बराबर आएगी। ठीक है, वन माइनस एच देखें तो वन माइनस एच का ब्रैकेट फंक्शन देखें तो वन में से इसके बीच का कुछ घटा देंगे तो जीरो दशमलव कुछ आएगा, तो पूर्णांक लेना हमें वो जीरो लेना। ठीक है, और फाइव प्लस एच देख सकते हैं, five plus h, five plus h कितना आएगा, फाइव पॉइंट समथिंग कुछ आएगा तो फाइव आ जाएगा। फाइव माइनस एच बता सकते हैं, फाइव माइनस एच बताइए कितना आएगा। ठीक है, पाँच में से कुछ घटाएंगे जीरो और एक के बीच का तो चार दशमलव कुछ आएगा, तो ये चार ही आ जाएगा। ठीक है, तो ये एच है क्या, ये वेयर, जहाँ एच की वैल्यू जो है ये जीरो से वन के बीच होती है। तो इस तरीके से आप लोगों ने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा या B.Sc.5th Sem में पढ़ा होगा ये। ठीक है, तो ये ब्रैकेट फंक्शन की वैल्यू आप लोगों को समझ में आ गई होगी, एक बार ज़रा फिर एक बार ध्यान दीजिए। ठीक है, यदि x क्या है, कोई भी रियल नंबर है, कुछ भी रियल नंबर हो सकते हैं ये, Then a largest integer which does not exceed x, एक लार्जेस्ट इंटीजर जो x से अधिक नहीं है, is called a integral part of x and denoted by, इससे डिनोट करते हैं, ठीक है। तो चलिए भैया इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ये एग्जाम्पल्स भी नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे हम, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर चलिए पेज नंबर 26 पे 36 एग्जाम्पल, 37 एग्जाम्पल ये करेंगे, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए। चलिए एग्जाम्पल नंबर 36 देखिए, find the highest power of 3, ठीक है। 3 की हाईएस्ट पावर ज्ञात कीजिए which content in factorial 100, जो किस में हो, फैक्टोरियल 100 में हो। तो क्या ज्ञात करना हमें, find the highest power of 3। 3 की ऐसी हाईएस्ट पावर ज्ञात करनी जो फैक्टोरियल 100 में हो, ठीक है। तो इसको करने का एक तरीका है, इससे पहले एक थ्योरम है तो उसके स्टेटमेंट से करेंगे हम इसको। तो स्टेटमेंट में चलिए इसी में ही बता दूंगा आपको, प्रूफ देखिए इसका, सॉल्यूशन देखिए इसका। चलिए सॉल्यूशन देखिए, इसमें जो ये वैल्यू दी हुई होती है इसको हम मान लेते हैं पी, हेयर पी बराबर तो कितना 3 और एन बराबर कितना यहाँ पे 100, ठीक है। तो ऐसे हाईएस्ट पावर बतानी हमें 3 की, जो किस में कंटेन करती हो, फैक्टोरियल 100 में। तो इसमें एन बटे पी का ब्रैकेट फंक्शन निकालते हैं। एन का मान कितना 100, एन का मान 100 अपॉन कितना 3, इसको 3 से भाग दे दीजिए, इसको 3 से भाग देंगे तो ये आ जाएगा भैया 33 प्लस एक बटे तीन आ जाएगा, तैंतीस तीन निन्यानवे और एक सौ बिल्कुल यही आएगा। तो इसमें हम ब्रैकेट फंक्शन में वो वैल्यू निकालते हैं, जैसे भाई ये तैंतीस दशमलव कुछ आएगा, तैंतीस दशमलव कुछ आएगा तो ये बराबर 33 के आएगा, किसके बराबर आएगा ये 33 के बराबर। इसके बाद वैल्यू निकालते हैं, इसके बाद वैल्यू निकालते हैं एन स्क्वायर बटे पी की वैल्यू। एन स्क्वायर बटे किसकी वैल्यू निकालते हैं, एन बटे पी स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं, सॉरी किसकी वैल्यू निकालते हैं, एन बटे पी स्क्वायर की वैल्यू निकालते हैं। एन का मान कितना 100, पी का स्क्वायर करेंगे तो 9 आ जाएगा ना। चलिए इसको भाग दे दीजिए, 9 से भाग करिए किसको, 100 को, तो कितना आ जाएगा एक आ जाएगा, ठीक है, और कितना उतार लेंगे दस, तो एक आ जाएगा, ग्यारह से ही एक बटे नौ, तो क्या लिख सकते हैं इसको, ग्यारह प्लस एक बटे नौ भी लिख सकते हैं ना, तो बराबर किसके आएगा ये, ग्यारह के बराबर आएगा। इसके बाद वैल्यू निकालते हैं एन बटे पी क्यूब की। ये वैल्यू तब तक निकालते हैं जब तक कि ये जीरो के बराबर ना आ जाए। एन बटे पी क्यूब, एन का मान तो कितना, एन का मान तो सौ है, ठीक है, पी का क्यूब मतलब तीन का क्यूब, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, ठीक है। चलिए भैया इसको भाग दीजिए, सत्ताईस से भाग दीजिए, किससे भाग दीजिए, सत्ताईस से, किसको भाग दीजिए, सौ को, ठीक है। सत्ताईस तिया इक्यासी, ठीक है, कितने बच जाएंगे यहाँ पे, नौ, और ये कितने, उन्नीस, ठीक है, तो तीन सही या three plus nineteen upon twenty seven, तो किसके बराबर आएगा ये, थ्री के बराबर आएगा। इसके बाद किसकी वैल्यू निकालते हैं, एन बटे पी की पावर फोर, तो बताइए कितना आ जाएगा, सौ बटे पी की पावर फोर, सत्ताईस तीन इक्यासी आएगा, तो कितनी बार चलेगी, एक बार चलेगी। ये इक्यासी से भाग दे दीजिए सौ को, तो इक्यासी एकम इक्यासी, कितना बच जाएगा, नौ और एक, one plus nineteen upon eighty one किसके बराबर आएगा, वन के बराबर आएगा। इसके बाद एन बटे पी की पावर फाइव लिखते हैं, तो एन का मान कितना, हंड्रेड अपॉन इक्यासी तिया तीन एकम तीन, आठ तिया चौबीस, दो सौ तैतालीस, दो सौ चौबीस, हाँ सॉरी, तो कितना आएगा ये, दो सौ तैंतालीस आएगा ना। और इसको भाग देंगे तो ये भैया जीरो दशमलव कुछ बचेगा क्योंकि नीचे वाला आ गया, तो ये बराबर किसके आ जाएगा, इसको या हम ऐसे लिख सकते हैं जीरो प्लस या दशमलव में आ जाएगा या सीधा कहिए भैया जीरो आएगा, ये किसके बराबर आएगा, क्योंकि नीचे वाली वैल्यू बड़ी होगी तो जीरो दशमलव समथिंग कुछ मान आएगा, तो किसके बराबर आएगा ये, जीरो के बराबर आएगा। हमें क्या निकालना है इसमें, हाईएस्ट पावर ऑफ थ्री, जो कंटेन करती है किसको, कंटेन इन फैक्टोरियल हंड्रेड, तो लिख देंगे। देखिए the highest power of three, the क्या निकालना हमें इसमें, हाईएस्ट power of three which contain which contain in factorial hundred. Factorial hundred को ऐसे भी लिख देते हैं और ऐसे भी लिख देते हैं। चलिए अब कैसे लिख दिया हमने, तो ये बराबर किसके आता है, जो भी ये वैल्यू आई इनको जोड़ देते हैं सबको। तो कितना, तैंतीस प्लस ग्यारह प्लस तीन और प्लस का कितना, एक, इनको जोड़ेंगे चवालीस, चवालीस और चार अड़तालीस, तो ये किसके बराबर आएगा, अड़तालीस के बराबर आएगा। तो आसान से एग्जाम्पल है, कर लीजिए, ठीक है। चलिए इसके बाद एग्जाम्पल नंबर थर्टी सेवन भी देख सकते हैं, ये भी वैसे एग्जाम में आया हुआ है। एग्जाम्पल नंबर थर्टी सेवन देखिए। चलिए इसके बाद एग्जाम्पल देखिए, find the highest power of seven which which contain, ठीक है, which contained in factorial one thousand, ठीक है। तो इसको तो आप लोग खुद करोगे, इसका आंसर लिख देता हूँ मैं, वन सिक्सटी फोर आएगा आंसर, कितना आएगा इसका, वन सिक्सटी फोर, ठीक है। तो क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, इसको खुद करेंगे जैसा भी मैंने कराया, ठीक है। जल्दी से इसको नोट कर लीजिए, खुद करना। चलिए इसके बाद पढ़ेंगे हम fibonacci sequence. चलिए तो देखिए fibonacci sequence, कोई fibonacci बोल देता है या fibonacci बोल देते हैं, ठीक है। तो वैसे तो वास्तव में तो fibonacci है ही, fibonacci sequence, ठीक है, fibonacci अनुक्रम। तो the sequence A one comma A two comma A three dot dot in which, जिसमें ए वन तो किसके बराबर हो, वन के बराबर हो, और ए टू किसके बराबर हो, टू के बराबर हो, एंड ए एन किसके बराबर हो, ए एन बराबर हो A N minus one plus A N minus two for every, यदि एन किससे बड़ा है, दो से बड़ा है, जब एन दो से बड़ा है तो ये आना चाहिए ए एन बराबर कितना, A N minus one plus A N minus two for every n greater than two is called a Fibonacci sequence, ठीक है। तो ये डेफिनेशन पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो आप लोग इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद एक हम थ्योरम करेंगे इस पर, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए डेफिनेशन को। चलिए तो थ्योरम देखिए इस पर fibonacci sequence पे। If A N is n term of Fibonacci sequence, ठीक है, तो ये क्या दे रखा है इन्होंने, ए एन जो दे रखा एनथ टर्म दे रखी, किसकी एनथ टर्म दे रखी, fibonacci sequence की दे रखी, एंड अल्फा बराबर दे रखा one plus root five upon two, Then तो ये सिद्ध करके दिखाना ए एन बड़ा है किससे, अल्फा की पावर एन माइनस वन से, for all n greater than one. यदि एन बड़ा है किससे, वन से बड़ा है, तो ये हमें प्रूफ करके दिखाना। ठीक है, ए एन क्या है, ये एन टर्म है किसकी, fibonacci sequence की, अल्फा बराबर ये दे रखा, और ए एन हमें बड़ा दिखाना किससे, अल्फा की पावर एन माइनस वन से, फॉर ऑल एन बड़ा है किससे, एन से। तो इसका प्रूफ करेंगे हम मैथमेटिकल इंडक्शन से। तो मैथमेटिकल इंडक्शन में वैसे तो एन बराबर वन के लिए पहले प्रूफ करना होता है, तो एन तो वन से बड़ा लेना, तो एन बराबर वन के लिए तो इसमें प्रूफ नहीं करेंगे, तो इसमें एन बराबर टू के लिए हमें प्रूफ करना पड़ेगा। ठीक है, वन के लिए तो नहीं कर सकते इसमें। तो ये लिखेंगे सबसे पहले तो तुम इसमें ये करिए, we have alpha square का मान निकालिए, we have we have alpha square की वैल्यू निकालिए। अल्फा स्क्वायर मतलब one plus under root five का होल स्क्वायर अपोन कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, है ना, अपोन में कितना हो जाएगा फोर, जब स्क्वायर करेंगे तो इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो वन प्लस फाइव आएगा प्लस टू रूट फाइव आएगा, अपोन में कितना आ जाएगा फोर, ये हो जाएगा सिक्स, सिक्स प्लस कितना टू रूट फाइव अपोन में कितना फोर। तो सिक्स को लिख सकते हैं फोर प्लस टू, तो सिक्स को लिख दीजिए कितना फोर प्लस टू, तो ये आ जाएगा भैया four plus two plus two root five upon four. पहले फोर के अपोन में अलग करिए, फोर अपॉन फोर कर लीजिए, four upon four plus two plus two root five upon four, तो ये तो कितना आ जाएगा वन आ जाएगा, दो कॉमन ले लीजिए, one plus root five upon four आ जाएगा, दो से तो कट जाएगा ये, one plus one plus root five upon two, और ये किसके बराबर है, अल्फ़ा के बराबर है, तो वन प्लस कितना आ जाएगा अल्फ़ा। तो ये हमने किसका मान निकाला, अल्फ़ा स्क्वायर का मान निकाला, तो अल्फ़ा स्क्वायर का मान किसका बराबर आ गया, अल्फ़ा प्लस वन कह सकते हैं। तो इसको समीकरण नंबर क्या मान लीजिए, एक मान लीजिए। चलिए हम इसको अभी सिद्ध करते हैं। पहले फोर एन बराबर टू के लिए दिखाएंगे, या फोर एनी ये मान लेते हैं, फोर एनी के, ठीक है, फोर एनी एन k plus one, या किसके लिए ले लीजिए सबसे पहले। चलिए भैया वन के लिए तो इसमें हम सिद्ध नहीं कर सकते, फॉर एनी के बड़ा है किससे, वन से, के लिए लेंगे। तो ये बताइए अल्फा स्क्वायर, ठीक है, हमें जो सिद्ध कर के दिखाना है एन बराबर टू के लिए, हमने कोई एन बड़ा मान लिया किससे, आ, किससे बड़ा मान लिया ये, आ, के बड़ा मान लिया किससे, एन प्लस वन से बड़ा माना ये, ठीक है। जैसे एन बराबर के के लिए निकालते थे तो हमने तो इसमें के बड़ा ले लिया किससे, एन से, वो वन से बड़ा ले लिया। तो चलिए वन से बड़े के लिए टू के लिए दिखाइए, we have A to बताइए किसके बराबर होता है, तुमने fibonacci sequence पढ़ी होगी, ए वन तो बराबर होता है वन और ए टू बराबर कितना होता है उसमें टू के बराबर होता है, और ए एन किसके बराबर होता है, ए एन माइनस वन और प्लस कितना, ए एन माइनस टू के बराबर होता है। ये fibonacci sequence में तुमने पढ़ा होगा, अभी डेफिनेशन में पढ़ाया। चलिए पहले इतना नोट कर लो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं दो के लिए दिखाऊंगा, एन बराबर दो के लिए, दो के लिए एन का मान दो लूँगा, तो ये मुझे दिखाना पड़ेगा ए टू बड़ा है किससे, अल्फा की पावर टू माइनस वन से बड़ा दिखाना पड़ेगा। वो स्टेटमेंट fibonacci sequence का है, क्योंकि इन्होंने दे रखा भी है fibonacci sequence है, तो उसका भी यूज़ करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले मैं इधर का मिटा देता हूँ, इस साइड करूँगा, इतना नोट कर लो पहले। तो चलिए लिख लीजिए इसमें we have, we have A two बराबर हम जानते हैं ए टू बराबर किसके होता है, टू के बराबर होता है, और अल्फा का मान कितना, one plus root five upon two. तो इसमें देखिए इसका मान दो है, या रूट पाँच जो आएगा टू पॉइंट समथिंग आएगा, टू थ्री आएगा, थ्री पॉइंट समथिंग हो जाएगा, दो से भाग दूंगा तो वन पॉइंट समथिंग आएगा। तो ये वैल्यू ए टू जो है बड़ी है, here, here A to बड़ा है किससे, अल्फा से बड़ा है, ये हम जानते हैं, we have and करके लिख सकते हैं या। तो हमें दिखाना ए टू, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, A two greater than alpha को क्या लिख सकते हैं, इसकी पावर टू माइनस वन। तो it is true, it is true, it is true आ गई। फोर किसके लिए, एन इक्वल टू टू के लिए कैसा आ गया, ये ट्रू आ गया। तो अब लिख देंगे बाय डेफिनेशन ऑफ, देखिए इससे लिख देंगे by fibonacci, by definition of fibonacci sequence, by definition, ये तो टू के लिए आ गया, टू से बड़े के लिए देखते हैं अब। By definition of fibonacci sequence, ये बताइए यहाँ से तो टू के लिए आ गया और एन का मान वन से बड़ा है, ठीक है, दो के लिए दिखा दिया तो तीन के लिए बताना क्या आएगा, ए थ्री बताइए क्या आएगा, ए थ्री बराबर आएगा थ्री रखेंगे तो यहाँ पे ए टू आ जाएगा ना, और प्लस कितना आ जाएगा, ए वन आ जाएगा, और ए वन तो हम जानते हैं वन है, और ए टू का मान यदि हम रखें, ठीक है, इससे छोटा रखें अल्फ़ा की पावर, यानी मैं ये रखूँ भैया ए थ्री, तो ये इससे बड़ा मान रख दूँ, इसको कोई इक्वेशन मान लीजिए, इक्वेशन क्या इनइक्वलिटी मान लीजिए, सेकंड से कर दिया ये मैंने, फ्रॉम सेकंड, फ्रॉम किससे, सेकंड से कहना, इक्वेशन मत कहना, इनइक्वलिटी है क्योंकि ये। तो यहाँ क्या आ जाएगा बोलिए, अल्फ़ा की पावर कितनी हो जाएगी, टू माइनस वन। भैया मैंने ए टू को हटाया यहाँ से और ए टू से छोटा रख दिया तो इधर वाला छोटा हो जाएगा, और ए वन किसके बराबर है, वन के बराबर है, टू माइनस वन है, सॉरी ये टू माइनस वन या अल्फ़ा ही कह दीजिए, सॉरी, ठीक है, टू माइनस वन को क्या कह दीजिए, अल्फ़ा ही कह दीजिए। तो ए थ्री बराबर किसके आगे, यहाँ ए थ्री बड़ा है किससे, अल्फ़ा प्लस वन से, और हम हमें दिखाना देखिए कितना, ए थ्री बड़ा अल्फ़ा की पावर कितना, थ्री माइनस वन सिद्ध करके दिखाना पड़ेगा, तो ये ट्रू हो जाएगा किसके लिए भी, एन बराबर थ्री के लिए भी। तो चलिए ये लाने के लिए इसका मान रख दो भैया, ए थ्री हमें बड़ा दिखाना अल्फ़ा की पावर थ्री माइनस वन से ना, ए थ्री ग्रेटर देन, इसका मान रखना ज़रा, इसका मान तो अल्फ़ा स्क्वायर के बराबर है, ये किससे कर दिया मैंने, फ्रोम इक्वेशन किससे कर दिया, ये फर्स्ट से कर दिया, तो इसको क्या लिख सकते हैं बताइए। चलिए तो ये आ गया भैया कितना, ए थ्री बड़ा आ गया अल्फ़ा की पावर कितना, थ्री माइनस वन, तो ये कैसा हो गया, ट्रू हो गया, ठीक है, the result is true, the आ गया given statement is true, given statement, the given statement is true किसके लिए हो गया, for n equal to three. अब हम मान लेंगे let given statement is true एन बराबर के के लिए मान लेंगे, ठीक है। Let given statement is true for, या ये लिखेंगे एन बराबर, देखिए दो के लिए दिखा दिया, तीन के लिए दिखा दिया, डॉट डॉट ऐसी ही के तक के लिए ट्रू हो जाएगा। लेट गिवन स्टेटमेंट के तक के लिए क्या हो जाएगा, ट्रू। Then जब ये के के लिए ट्रू हो जाएगा तो ये बताइए ए के कितना आएगा, ए के बड़ा आएगा, ए के बड़ा आ जाएगा किससे, अल्फा की पावर किससे, के माइनस वन से। और इससे पहले वाली भी कोई वैल्यू देखी जाए, इससे पहले वाली ए के माइनस वन भी बड़ा आ जाएगा किससे, ए की अल्फा की पावर, अल्फा की पावर कितनी, के माइनस टू के लिए कैसा आ जाएगा, ये बड़ा आ जाएगा, ठीक है। तो अब हमें इसको दिखाना एन बराबर के प्लस वन के लिए दिखाना, ठीक है। जो अब लास्ट का जो स्टेप होता है इसमें, अब हम किसके लिए देखेंगे इसको, फोर एन बराबर किसके लिए, के प्लस वन के लिए। अब एक बात बताओ फिनो, ठीक है, fibonacci sequence में ए एन किसके बराबर होता है, ए एन बराबर होता है a n minus one plus a n minus two के बराबर होता है ना। तो ये बताइए we have, we have a k plus one लाना हमें, बड़ा ला के दिखाना अल्फा की power k plus one minus one से। तो ये बताओ इस सीक्वेंस से ए की पावर we have by किससे, बाय डेफिनेशन ऑफ, लिख देना किससे कराई हमने, fibonacci sequence से, fibonacci sequence. बताइए कितना आएगा, के प्लस वन ए के आएगा और प्लस कितना ए के माइनस वन आएगा। तो यदि देखा जाए ए के और अल्फा की पावर के माइनस वन, तो ये ना इससे छोटा है, तो मैं इसको अभी देखो दोनों वैल्यू बराबर है, अभी दोनों वैल्यू कैसी हैं बराबर, तो मैं इसको यहाँ से हटाऊंगा, ये रखूँगा, इससे छोटा रखूँगा तो इधर वाला छोटा हो जाएगा और ये बड़ा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, ए सफिक्स में ए के प्लस वन बड़ा हो जाएगा, यहाँ क्या रख दूंगा मैं, अल्फा की पावर के माइनस वन और प्लस ये इसे हटाऊंगा, इससे छोटा रख दूंगा तो इधर वाली छोटा हो जाएगा, उधर वाला बड़ा हो जाएगा। अल्फा की पावर कितना भैया, के माइनस टू। भाई एक बात सोचिए, मान लिया ये कोई तराजू है, तराजू में दोनों पलड़े बराबर हैं, ठीक है, इधर मान लिया ये क्या रखा, चार किलोग्राम का वेट रखा, इधर मान लिया क्या रखा, ये दो किलोग्राम का वेट रखा, और ये भी क्या रखा, दो किलोग्राम का वेट रखा। यहाँ से दो किलोग्राम को हटाया, उससे छोटा रख दिया, भैया ये इससे छोटा है तो इससे छोटा रख दिया तो इधर वाला छोटा हो जाएगा, तो ये वाला पलड़ा कैसा हो जाएगा, भारी। उसे हटा दिया यहाँ से, इसे हटा दिया और इससे क्या रख दिया, छोटा रख दिया। दो दो किलो के हटा के मान लिया एक एक किलो के रख दिए, यहाँ भी क्या रख दिया, एक एक किलोग्राम रख दिया, तो ये वाला पलड़ा कैसा हो जाएगा, भारी हो जाएगा, मतलब ये वाला कैसा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें चलिए इतना कर लीजिए, इसके बाद में इधर से मिटा के इधर कर देता हूँ। चलिए आगे देखिए, ए नीचे यदि नहीं दिख रहा तो मैं इसको भी इस लाइन को दोबारा लिख देता हूँ। ए के प्लस वन बड़ा है अल्फा की पावर के माइनस वन प्लस अल्फा की पावर के माइनस टू, यदि नीचे नहीं दिख रहा तो ये मैंने दोबारा से लिख दिया इसको। अब इसमें कॉमन ले लीजिए तुम भैया, ए के प्लस वन बड़ा है, इसमें कॉमन ले लीजिए अल्फा की पावर के माइनस टू, यदि कॉमन लेंगे ठीक है तो यहाँ तो बच जाएगा अल्फा और यहाँ बच जाएगा वन। ठीक है भैया, जो हम कॉमन ले रहे हैं वो इसके बटे में जाएगा, अल्फा की पावर कितना, के माइनस वन के बटे में कौन चला जाएगा, अल्फा की पावर के माइनस टू, अल्फा की पावर के कट जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है, प्लस का वन, अल्फा ही बचेगा बिल्कुल। और ये अल्फा स्क्वायर के बराबर होता है, ए के प्लस वन बड़ा है अल्फा की पावर के माइनस टू तो कॉमन ले लिया, ये अल्फा स्क्वायर के बराबर होता है। फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट में देखना, अल्फा स्क्वायर किसके बराबर था, अल्फा प्लस वन के बराबर था। ठीक है, तो ये बताइए क्या बच जाएगा, ए के प्लस वन बड़ा आ गया जुड़ के अल्फा की पावर के हो जाएगी, तो के की एन की जगह आना चाहिए के प्लस वन, के प्लस वन तो इसमें वन जोड़ देंगे, ए के प्लस वन बड़ा आ गया किससे, के प्लस वन माइनस वन, तो हर जगह के की जगह के प्लस वन, एन की जगह वो एन की जगह के प्लस वन। तो given statement is true, given statement, given statement is true किसके लिए भी है ये, four n equal to k plus one. तो बाद में लिख देंगे hence by mathematical induction, hence by mathematical induction, The given statement is true, the given statement is true. तो हमने इसको सिद्ध कर दिया किससे, गणितीय आगमन सिद्धांत से। तो इंपॉर्टेंट थ्योरम है, कई बार एग्जाम में आई हुई है ये, ठीक है। तो भैया इसको कर लीजिए, बाकी कराएंगे कल।